नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी बताने वाले हैं हमारे मध्य प्रदेश में समस्त गवर्नमेंट कॉलेजों में ऑनलाइन प्रवेश प्रक्रिया 2021-22 के अंतर्गत BA, BSc, BCom, BBA, BA LLB आदि की जो Second Round की जो काउंसलिंग प्रवेश प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो चुकी है। तो आप कब से कब तक आवेदन कर सकते हैं, Choice filling कब से कब तक कर सकते हैं, आवेदन में त्रुटि सुधार कब से कब तक कर सकते हैं और साथ ही Second Round की जो Merit List है वो किस डेट में आने वाली है, इसकी पूरी जानकारी यहाँ पे हम आपको बताने वाले हैं। तो Registration की जानकारी हम पहले दे चुके हैं, Choice filling की जानकारी भी पहले आपको बता चुके हैं। अगर आपने फर्स्ट राउंड में Registration किया था और Second Round में अगर आप फर्स्ट राउंड में आपको कॉलेज नहीं मिला था और या किसी कारणवश आप फीस पेमेंट नहीं कर पाए थे, एडमिशन नहीं ले पाए थे, तो यहाँ पे Second Round में आपको Choice filling करना है। और अगर आपने फर्स्ट राउंड में Registration नहीं कर पाए थे तो Second Round में आप Registration कैसे कर पाएंगे और कब से कब तक कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अंडर ग्रेजुएट का ऑप्शन है, इसको हम खोलते हैं। यहाँ पे आपको कुछ डेट मिल जाती है। सबसे पहले यहाँ पे हम बॉक्स पर क्लिक करते हैं, I agree के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यू Registration अंडर ग्रेजुएट। तो यहाँ पे जो छात्र फर्स्ट राउंड में Registration नहीं कर पाए हैं उन्हें यहाँ पे 28 आठ 2021 से 3 सितंबर 2021 यानी 3 नौ 2021 तक आप अपना Registration कर सकते हैं। लेकिन जिन छात्रों ने फर्स्ट राउंड में Registration कर दिया है और कॉलेज प्राप्त नहीं हुआ है उन्हें केवल Choice filling करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Choice filling का ऑप्शन है, इस पर जाकर केवल कॉलेज Choice filling करना है। तो यहाँ पे जिन छात्रों ने Registration नहीं किया है वो सबसे पहले यहाँ पे आकर Registration करेंगे, जो कि 28 अगस्त 2021 से नौ सितंबर सॉरी 3 सितंबर 2021 तक होगा। इसके बाद अगर आपका जो कॉलेज में रीचॉइस करना है और फर्स्ट राउंड में कॉलेज में नाम नहीं आया था तो Choice filling के ऑप्शन पर जाकर दूसरे नंबर पर जो है आप Choice filling करेंगे। इसके बाद आपको जो है अपना वेरिफिकेशन का रिसिप्ट कैसे निकाल सकते हैं और साथ में आप अपनी पावती कैसे प्रिंट कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे। आप देख सकते हैं Registration, Choice filling और Verification Receipt का ऑप्शन है, जो कि 28 अगस्त 2021 से 3 सितंबर 2021 तक रहेगा। इसके बीच में आप अपना जो है Registration प्रिंट कर सकते हैं, Choice filling प्रिंट कर सकते हैं और Verification Receipt प्रिंट कर सकते हैं। इसके बाद एडिट का ऑप्शन अभी यहाँ पे नहीं जुड़ा है, कल यहाँ पे एडिट का ऑप्शन आ जाएगा। जिन छात्रों के फर्स्ट राउंड में Registration में त्रुटि सुधार थी, मैसेज दिए गए थे, डॉक्यूमेंट्स गलत थे और वो सुधार नहीं कर पाए थे, वो यहाँ पे सुधार कर पाएंगे। यहाँ पे Edit Registration का ऑप्शन आ जाएगा, एडिट Choice filling का ऑप्शन आ जाएगा, तो वो आप यहाँ पे कर पाएंगे। इसके बाद जिन छात्रों को Second Round के Registration करने के बाद भी मैसेज आता है त्रुटि सुधार के लिए, तो वो भी फिर त्रुटि सुधार कर पाएंगे।
अब यहाँ पे हम बात करेंगे कब Merit List आएगी, तो यहाँ पे आपको हम बताना चाहेंगे द्वितीय चरण की जो प्रक्रिया है इसमें आवेदन करने की जो तिथि है वो अट्ठाईस आठ दो हज़ार इक्कीस से तीन नौ दो हज़ार इक्कीस तक है। इसके बाद आपके जो ऑनलाइन दस्तावेज है सत्यापित होंगे वो उनतीस आठ दो हज़ार इक्कीस से यानी उनतीस आठ दो हज़ार इक्कीस से पाँच नौ दो हज़ार इक्कीस तक आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो ऑनलाइन वेरिफिकेशन किए जाएंगे। इसके बाद जो आपका Merit List है वो दस नौ दो हज़ार इक्कीस को जारी किया जाएगा, यानी दस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को आपका Merit List आएगा और दस नौ दो हज़ार इक्कीस से चौदह नौ दो हज़ार इक्कीस तक आप अपना फीस पेमेंट करके जो है Registration कंफर्म, एडमिशन कंफर्म कर सकते हैं। इसके बाद फीस पेमेंट करने के बाद आपको जो है आपके डॉक्यूमेंट्स कहीं नहीं देने हैं, अभी आपको डॉक्यूमेंट्स रखने हैं। इसकी डेट अलग से आएगी जहां पे आपको डॉक्यूमेंट्स जमा करने होंगे। तो जिन छात्रों ने फर्स्ट राउंड में एडमिशन ले लिया है, फीस पेमेंट कर दी है, उन्हें भी डॉक्यूमेंट्स अभी कहीं जमा नहीं करना है। और साथ में जो है Second Round के जब एडमिशन हो जाते हैं इसके बाद आपको डेट बताई जाएगी, उस डेट में आप अपना डॉक्यूमेंट्स जमा कर पाएंगे। और।